बिसमिल्ला रख्मान ररहीम मेरे बहुत अजीज हम वतनो specially जो आज differently abled बच्चे मेरे सामने मेरे left side पे बच्चे और बच्चियां खड़ी हैं जो special बनके बहुत special बच्चे मेरे सामने खड़े हैं बहुत अच्छा आपने कौमी तराना पढ़ा बहुत अच्छा आपने जो तराने थे वो पढ़े शाबाश आपके लिए आसानिया पैदा करे और हम सब आपके साथ हैं और इसके इलावा जितने बच्चे यहां पर मुझूद हैं तेरे राइट साइड पे आपने बहुत अच्छा तराना पढ़ा जो बच्चे यहां पर मुझूद हैं मैं आप सब को शाबाश भी देना चाहती हूं आप को अप्रीशी की चाहती हूं मुअधस खवतीन अ हजरात My profound gratitude to the esteemed members of the diplomatic community present here thank you for being a part of Pakistan Day celebrations I welcome you all from the core of my heart Thank you very much मैं आज आपको पाकिस्तान के हर शेरी को पाकिस्तान की 77 वी सालगिरा पे दिल की गहराईं से मुबारक बात पिश करती है और अल्ला ताला का शुक्र अदा करती है कि अल्ला ताला ने हमें आजादी जैसी नेमत से नवाजा अल्ला ताला ने हमें पाकिस्तान जैसी नेमत से नवाजा पाकिस्तान जैसी धरती से नवाजा और आज पाकिस्तान 77 वी बर्स में शामिल हो गया है दाखिल हो गया है अल्ला ताला हमारे पाकिस्तान को सदा काइम और नाइम शाद और आबाद रखे मैं खसूसन बच्चों से मुखातिब हूँ जो हमारी आने वाली नसल है हमारे जो मुल्क की बाग दोड़े इनके हाथ में होगी इन्शाला तो मैं आपसे यह कहना चाहती हूँ अभी इन्हों ने बच्चों ने पढ़ा कि हम जिन्दा कौम हैं पाइंदा कौम हैं हम पाइंदा कौम हैं क्योंकि आल्ला पाकिस्तान को इन्शाला सलामत रखेगा लेकिन आज जहां पर हम खुश हैं आल्ला का शूकर अदा कर रहे हैं कि हम एक आजाद मुल्क में सांस ले रहे हैं तो मैं अपने आने वाली नस्टों के सामने ये सवाल रखना चाहती हूं, कि इस सवाल के बारे में जरूर सोचना, मेरे राइट साइट पे हमारे जो वियरोक्राट्स हैं, वो बैठे हैं, पुलीस के जवान खड़े हैं, बच्चे बैठे हैं, खवतीनों हजरात हैं, हमारे प पाइंदा कौम हैं, लेकिन क्या हम जिन्दा कौम हैं, ये सवाल में आपके साथ आच छोड़ के जाए हैं, आपके पास छोड़ के जाए हैं, इसका जवाब जरूर सोचना, हमारा जो जंदा है, आप सब ने भी वो लम्हा बहुत खुशी से सेलिब्रेट किया होगा, मैंने भी किया, कल में मिया चनु गई, अर्शद नदीम के पास, और मैं उसको ट्रिब्यूट पेश करने गई थी, कि जब वो मॉमेंट आया, जब उलम्पिक्स में स्टेडियम के अंदर वो लम्हा आया, जब कई दहाईउं के बाद, पाकिस्तान को गोल्ड मेडल मिला, तो जिस लम्हें पाकिस्तान का जण्डा, बच्चो ध्यान से सुनना, पाकिस्तान का जण्डा उपर जा रहा था, और फिर सबसे उपर चला गया, और पूरे स्टेडियम में और पूरी दुनिया में हमारे कौमी तराना जब गूंज रहा था, तो मेरे लिए बहुत प्यक्साफ नहीं क्या है, यह दखाईूं के बाद नहीं आने चाहिे, यह मोमंट्स हर रोज आने काहिए क्यूंके हमारे नौजवानों में, हमारी गॉम्में बहुत टालेंट ह। पाकिस्तान की अंदर इतना टैलेंट है कि थोड़ा सा अगर enabling environment इनको मिले तो ये इन्शाला ताला इस कौम को इस मुल्क को तरक्की करने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोख सकती। ये जो छंडे हमारे सामने हैं बच्चों में भी पकड़े हुएं इस छंडे में सब्स और सफेद रंग है तो सब्स रंग के साथ जो सफेद रंग है जिनको हम minorities कहते हैं जो minorities की अलामत है मैं तमाम पाकिस्तानियों से ये कहना चाहंगी कि जितना ये वतन हमारा है इतना पाकिस्तान में बसने वाले minorities का भी है तो उनके लिए अपने दिल के दिलों के अपने दमागों के दरोजे खोलें कि यहां पर कोई तफरीक नहीं है यहां पर हम सब पाकिस्तानी और इमान, इत्ताद, ये गानगत की एक मिसाल जो है वो बच्चो आपको काइम करनी और जहां पर उनसे ज्यात्ती होती है, जहां पर उनको तकलीफ दी जाती है वहां पर हम सब का आवाज उठाना और हम सब का उसके आक्शन लेना बहुत जरूरी है ये बात बच्चो बहुत जरूरी है, इसको जरूर समझना आज मैं पाकिस्तान के तमाम सियासेदानों को, पार्लिमेंटेरियंस को जो आज तक रहें, जिन्होंने मुल्क की तरकी में अपना हिस्सा डाला है खसूसन नवाज शरीफ सहाब को, जिन्होंने इस मुल्क को अल्ला ताला के फज़र करन से आने वाली तमाम वक्तों के लिए उनने इसको आटमी ताकत बनाया है हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और चाहे वो ब्यूरोक्राट्स में से हमारे भाई और बहन हो, चाहे वो किसी भी फील्ट से हमारे भाई और बहन हो अफवाज पाकिस्तान हो, सिक्यूरिटी पोसेज हो, पुलीस हो, कुछ भी कहीं से भी हो हम सब को जिन्होंने इस मुल्क की तरक्की में खिद्मत में अपना हिसा डाला है आज हम सब को अकनॉलिज करते हैं अप्रीशियेट करते हैं और खराजी के सीन पेश करते हैं मैं एक और चीज़ भी आपके सामने रखना चाहती हूँ कि हम एक आज़ाद मुल्क में सांस लेते हैं और आज़ादी की कीमत आज फलस्तीन में जो मजालिम धाय जा रहे हैं फलस्तीन के जो हमारे भाई बहन बच्चे उनके उपर जो मजालिम धाय जा रहे हैं उनके लिए हम ये दौा करते हैं कि अल्ला उनके लिए आसानिया पैदा करे अल्ला इस जल्म से उनको निजात दे अल्ला उनको सकून से रहना नसीब करे लेकिन आजादी की कदर ऐसे वाक्याद को देखके एक आजाद मुल्क के एंदर सांस लेने की कदर आजादी की कदर इंसान को दिल से महसूस होती है जब वो ये देखते हैं कि जिन लोगों के पास आजादी नहीं है जो लोग जुल्म का शिकार उनके उपर क्या गुजरती है तो हर रोज हमें अल्लाँ ताला के सामने सर्वसजूद होना चाहिए के अल्लाँ ताला हमें आजाद मुलक अता किया आजादी अता की आजादी दुनिया के सबसे बड़ी में बता है और फ़े हर जिन्दा कौम हर जीती जागती कौम जो है वो अपना एतिसाब करती है तो हम सब को भी इंडिविजवली भी और बतौरे कौम, बतौरे नेशन हमें भी अपना इतिसाब करना है कि क्या इन 77 एर्ज में, 77 सालों में हमारी कामियाबियां जादा है या अब मैं नकामी का लफ़ इस्तमाल करना नहीं चाहती हमें अपना इतिसाब जरूर करना चाहिए लेकिन, let bygones be bygones जो वक्त गुजर गया, वो गुजर गया आने वाला वक्त, मैं फिर अपने आने वाली नस्वनों से जो मेरे दाएं खड़ी हैं, बाएं खड़ी हैं पीछे बच्चे बेठे, मैं सबसे ये कहना चाहती हूँ कि जो हो गया, वो हो गया पाकिस्तान को अल्ला ताला ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा है पाकिस्तान के अंगर अल्ला ताला ने किसी चीज़ की कोई कमी नहीं रखी एक आइडियल मुल्क बन सकता है अगर इस मुल्क में पुलिटिकल स्टिबिलिटी हो, सियासी इस्तहकाम हो और इस मुल्क में फितना, फसाद, लड़ाई, जगड़े, गाली, गलोट से अगर हम परहेज करें और एक कौम बनके आगे बढ़ें और एक कौम की तरह सोचें तो ये मुल्क की तकदीर को समर्गने से, अल्ला के फजल करम से कोई नहीं रोग सकता है इसमें आपके लिए एक मेसेज है, इसके बारे में जरूर सोचना कोई नेमत ऐसी नहीं जिससे अल्ला काला ने हमें महरूम रखा हो और मैं आज जितने शुहदाँ हैं इस मिटी के अफवाज पाकिस्तान के जो शुहदाँ हैं जिनोंने अपनी जाने वतने अजीज के लिए कुर्बान की सिक्यूरिटी फोसेस के जितने जवाण हैं जिनोंने अपनी जानों का नजराना इस मुल्क के लिए पेश किया पुलीस के हमारे जो नौजवान हैं जो शहीद हुएं कल राख को भी शहीद हुएं कल और परसों जो हमारी फौजी जवान जिन्होंने शहादतें पेश की हैं और किसी खौफ के बगएर आज भी वो शहादतें देखकर भी हमारे जो जवान हैं वो जिस तरह इस मुल्क की हिफादत कर रहे हैं हमारी हिफादत कर रहे हैं इस मिटी की हिफाज़त कर रहे हम सब मिल के उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और शुहदा के ली दौआ करते हैं कि अल्लु निया जुख़दा को अपने जो अल्लु ने वो वादे और इनामाद जो आखरत के लिए और शुहदा के लिए रिजर्फ किये हुए अल्लु ने लिए उनको नवाजे आज ये एहद करके बच्चों हम यहां से उर्थें कि हम आइंदा जब भी सोचेंगे और ये मैं अपने बियूरोक्राट से भी कह रही हूँ पुलीस पोर्स से भी कह रही हूँ जो मुझे सुन रहे हैं मैं उन से भी कह रहे हूँ मैं अपने मिनिस्टर से भी पारिमेंटेरियन से भी यह कह रहे हूं कि आज के बाद जब हम सोचें तो अपने मुल्क के लिए एक कौम बनके सोचें एक फर्द और एक शक्स बनके ना सोचें अपने कौम के लिए सोचें अपने मुल्क के लिए सोचें और जो कदम उठाएं वो इस मुल्क की बेकरी के लिए हो तरक्षी के लिए हो अपने political differences पीछे रखे हम अपने मुल्क की जब बात आती है तो हम सब को यूँ होना चाहिए ये मुल्क काइद आज़म मुहमद अली जना ने बनाया था अल्ला ताला उनको गरी के रहमत करे अल्ला ताला उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे और वो शुहदा जनने नाइनटीन पॉटी सेवन में अपनी जानों का नजराना पेश किया ताके हम आज इस आजाद मुल् अल्ला ताला उनके दरजात भी बुलंद करे और हमें उनकी कुर्बानियों को याद रखना चाहिए हर रोज याद रखना चाहिए जब हमें आज़ादी में सांस लेना नसीब होता है तो हमें उनकी कुर्बानियों को याद करना चाहिए और मैं अभी अलामा मुहम्मद अक्बाल के मजार पे गई थी फाजरी देने के लिए तो मैं ये सोच रही थी कि आज हम यहां से एहद करके उठें कि जो खुद मुफ़ार, खुशाल, तरक्की, आफ़ता, अजाद पाकिस्कान का खाब उन्होंने देखा था अल्लाम सब को तव्फीक दे कि हम उसको पाये तकमील तक पहुचाने ये मुल्क जिन्दा रहने के लिए बना है, हमें जिन्दा कौम की तरह इस मुल्क को हर रोज आगे बढ़ाना है अल्लाम करें कि ये जंडा, सब्स, हलाली, पर्चम हमेशा सब्स से उचा रहे आज मेरे नसीब में अल्लाम तालाम ने ये सादत लिखी, कि मैंने आज पाकिस्तान की पंजाब की पहली खातून वजीरिया हाला हुने के नाके पाकिस्तान का जंडा फिजा में बुलंद किया, मेरे लिए बहुत इमोशनल मॉमन था और मैं इसका क्रेडिट पाकिस्तान की, पाकिस्तान की हर शेरी को, पाकिस्तान की मिट्टी को, अपने माबाप को, जिन्होंने मेरे अंदर वतन की महबत कूट-कूट के भरी और पाकिस्तान की हर माँ को, हर बेटी को, हर बहन को देना चालती है कि आज सिर्फ मैं इस जगापे ने खड़ी, मैं पूरे पाकिस्तान की तमाम खवतीन को रेप्रेजेंट कर रे Allah ताला इस मुल्ग को सलामत रखे Allah ताला पाकिस्तान को शाद और आबाद रखे Allah ताला करे कि ये सबसे उंचा जंडा हमारा रहे और Allah करे कि हम एक जिन्दा कौम बने पाकिस्तान जिन्दा बाद